नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल civil Execution में। और रोड की स्थिति कभी-कभी ऐसी होती है कि आप सोचते हैं कि आखिर गलती क्या हुई है, क्या नहीं हुई। इस तरह की क्रैकिंग आ जाती है, रोड कभी-कभी धंस जाते हैं और आपका इतना ज़्यादा ख़राब हो जाता है कि आपकी इमेज भी ख़राब होती है। कभी-कभी साइड में इस तरह की क्रैकिंग आती है, कभी बीच में क्रैकिंग आती है। अब क्रैकिंग आने के बाद आप बहुत सोचते हैं। कभी-कभी आपने देखा होगा कि जब आप मिट्टी दबाते हैं तो मिट्टी को आप जितना भी रोल करेंगे मिट्टी दबती जाती है, फिर ऊपर मिट्टी डालते हैं फिर दबती जाती है। आपको साथ ही साथ नई जब लेयर आप मिट्टी की डालते हैं तो आपको क्या करने चाहिए, क्या नहीं करने चाहिए और ये क्यों गलतियाँ होती हैं दोस्तों, जाने अनजाने में जल्दीबाजी में ये गलतियाँ की जाती हैं। सबसे पहले जब आप देखिए फ्रेश मिट्टी जब आप लेइंग करते हैं तो सबसे पहले तो आपको देखना है कि इस तरह के बड़े-बड़े बोल्डर ना हों। बोल्डर पहली बात सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है। और दूसरा जो सबसे बड़ा इशू आता है कि आप जल्दीबाजी में या प्रोग्रेस की वजह से या आप किसी और प्रेशर से आपने क्या किया, मिट्टी जल्दी लेइंग कर दी और लेइंग करने के बाद आपने पहले कुछ देखा नहीं और आपने रोलिंग चला दी। दूसरी सबसे बड़ी जो गलतियाँ होती हैं कि यहाँ पे देखिए इस तरह के जो पेड़ के जड़ होते हैं या फिर छोटी-मोटी जो झाड़ियाँ होती हैं वो मिट्टी में इस तरह से फंसी रहती हैं। अब कहेंगे कि सर ये ठीक है, वो तो जड़ है तो क्या दिक्कत है, लेकिन इससे सबसे बड़ा नुकसान क्या होता है कि जब आप सोचिए इसके ऊपर फ्रेश मिट्टी लेइंग आप कर देते तो होगा क्या कि आने वाले कुछ समय बाद वो सड़ जाएगा। और जब सड़ेगा तो क्या होगा कि वो उस जगह पे एयर वॉइड्स बना लेगा, मीन्स आपको वहाँ पे खोखला कर देगा मिट्टी को। और जब आप बाद में रोड पे कोई ट्रक जाएगा या फिर कोई हैवी लोडेड व्हीकल जाएगा तो वो धंस जाएगा। तो सबसे पहले आपको ये चीज़ ध्यान देनी है कि जिस तरह से ये क्लीन किया गया है दोस्तों, कोई जड़ ना हो। कभी-कभी पेड़ की बड़े-बड़े जड़ उसमें डाल दिए जाते हैं कि अरे जल्दीबाजी में डाल दिया, ध्यान नहीं दिया, रोलिंग कर दिया, तो भी ये समस्या आएगी। दूसरी सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट जो बात आती है कि आपको यहाँ पे डेप्थ ज़रूर देखनी है कि जो आपकी रिक्वायर्ड डेप्थ थी वो आप उस गहराई तक अपनी मिट्टी को बराबर करते हैं कि नहीं कर रहे हैं, या रोलिंग कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। अब रही बात कि मिट्टी की क्वांटिटी कैसे निकालनी है या बाकी सारा कुछ, मैंने प्रीवियस वीडियो एक बनाया हुआ है जो कि डिटेल में आपको बताएगा कि कैसे डेप्थ कैलकुलेट करनी है और कैसे लंबाई कैलकुलेट करनी है, जिससे कि आप एग्जैक्ट क्वांटिटी निकाल सकें। अब हर जगह आपको गहराई चेक करके सबसे पहले तो नीचे वाला जो मिट्टी का लेवल है उसको बराबर कर लेना है। बराबर करने के बाद फिर आपका काम आता है रोलिंग का।
अब कभी-कभी आपने देखा होगा दोस्तों कि एक चीज़ मीन्स कहीं-कहीं दलदल मिट्टी होती है। जब आप दलदल मिट्टी के ऊपर ये आप रोलर करेंगे या फिर मिट्टी डाल के ऊपर से चलाएंगे तो वही मिट्टी है कि कंटिन्यू आपकी धंसती जाएगी। जब तक वो दलदल अपने वाटर को नहीं खो देता है तब तक वो मिट्टी धंसेगी। तो ये चीज़ भी ध्यान रखना है। और जब फाइनली आप रोलर चलाएंगे, Road roller कहिए या ये तो छोटा रोलर है क्योंकि विड्थ यहाँ पे कम हो रही थी, रोड को चौड़ा करना था, इसलिए। अब बात आती है कि रोलिंग के बाद भी आपको क्या ध्यान देने हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि जब आप रोलिंग कर देते हैं मिट्टी को तो ड्राई रोलिंग करते हैं, तो उसके लिए एक चीज़ ध्यान देना है कि सबसे पहले तो जितना मिट्टी आपका ऊंचा है आपको लेबर से कुछ-कुछ ड्रेसिंग करना पड़ेगा। ड्रेसिंग करने के साथ-साथ मीन्स थोड़ा सा कटिंग करना पड़ेगा, जैसे यहाँ किया जा रहा है। जो आपने गहराई नापी थी उसके हिसाब से या जो आपको गहराई पर ज़रूरत है मिट्टी की उसके हिसाब से। अब ये ड्रेसिंग करने के बाद आप रोलर चलाने के पहले थोड़ा-थोड़ा वाटर स्प्रिंकल ज़रूर कर दें, जिससे कि मिट्टी हल्की नम हो जाए। जैसे यहाँ देखिए ये नम मिट्टी है, ईजिली कॉम्पैक्ट हो सकती है। लेकिन कभी-कभी आपने देखा होगा कि जब मिट्टी सूख जाती है और आप ड्राई करते हैं, रोलर चलाते हैं उस पर, तो उस समय क्या होता है कि केवल वो धूल जैसी निकलती है और मिट्टी ज़्यादा कॉम्पैक्ट नहीं होती है, वो धूल बनता चला जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान देनी है जब आप खासकर रोड बनाएंगे तो। और रही बात गहराई की, तो आपको सबसे बढ़िया ठेहा बनाना चाहिए, मीन्स एक आपको लकड़ी पे मार्क कर देना चाहिए या छड़ गाड़ के बांध देना चाहिए। ये भी मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ वीडियो की कैसे लेइंग करते हैं, कैसे आप रिक्वायर्ड डेप्थ तक जा सकते हैं, और जितना भी आपका रोड का एज है उससे एक मीटर आगे ज़रूर रखें। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, अब मुझे विदा दीजिए नेक्स्ट वीडियो के लिए।